देख बिनाबरेक दाउम्लोड ताक आप नमस्कार सुपागत है आप सभी कास्ट्रो तक में हूँ आपके साथ भाफणा शर्मा 13 डिसेंबर है और आज फ्राइडे का दिन रहेगा इसे के साथ बात करेंगे आपकी राश्यों की और जानेंगे कि आज का दिन कैसा है लेकिन उससे पहले आपको याद दिला देओं कि आप ताक आपके जरी भी जोड़ सकते हैं डाउम्लोड करने के लिए गूगल स्टोर ते जा सकते हैं शरुबात करते हैं इरीस के साथ स्टार और स्ट्रेंथ कार निकल रहा है आप लोगों के लिए आज कोई भी नया सौधा या किसी भी तरह की कोई डील्स करते समया आप डॉक्यमेंट्स को आज सही तरीकी से पर जरूर लेजए उसके बाद ही आप सिगनेचर की जएगा या आपके अंदर अगर बहुत जदा आइंगर अगर आ रहा है तो आपके रिलेशन्चिप को खराब कर सकता है तो आज के दिन में जतना हो सकता है शांत रहने का प्रयास कीज़े मालक्ष्मी की पूजा करना आपकों के लिए अच्छा रहेगा आज लक्ष्मी चाले सका पाथ करेंगे तो फिनांस में बढ़ोतरी होगी प्रिश्व राशी नाइन ओफ फंठाकल्स अन्दोहेर ओफिरेंट कार निकल रहा है कानूनी मामले जो है उसका निप्टारा आज हो सकता है हाला कि आपके पक्ष में दिखाए दिरा है लेकिन कही न कहीं पर देखा जाए तो शत्रू भी आपकी गदविध्यों को देख कर आज के दिन में परास्त हो जाएंगे आज जरूरी है अपने रिणों का भुकतान करना आपके उपर जो कर्जा चड़ा हुआ है उसे उतारने के बार में सोचे आज टाइम मैनेश्मेंट करना भी बहुत इंपोर्टन रहेगा सही समय का अगर उपयोग करेंगे तो खही तो प्रेंग नमहाया भी में तो अदुष्न आ बीजुवा विणा को आपने निकर निकल आप अपकी जीव में परिवर्टन हो आज जाने कि जो भी आपने सेटप किया हुआ है जो भी आपने प्लानिक करी हुई है उसमें भी आपको बदलाफ करने पर जाएंगे नई कारे आपको अपने जो अम्मित्र हैं, आपको सहायता लेनी पर सकते हैं, आज दिन में दामपत्र जीवन में मधुरता बढ़ेगी और एक डूसरे के साथ तालमेल भहता होगा, अपको उपाय के बात करी आपके दिन में सफेट चीजों का दान करना, खाने की चीजों का दान करना के लिए आज थोड़ा से समय लग सकता है तो व्यार्थ में अपना समय बरबाद नहीं करें बलकि आने वाले समय के बारे में एक सिक्योर तरीके से सोचेंगे तो भैत रहेंगा इन्वेस्ट्मेंट्स के लिए हासे आज के दिन अचा रहेगा आर्थिक सिती आप लिए कमजोर होते हुए भी आज के दिन में काम चलता रहेगा तो कहीं न कहीं पे लॉसस पे दिखाये दे रहे हैं लेकिन साथी साथ में नया सोर्स अफ इंकम भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है रिलेशन्शिप्स में आज मतुरता बढ़ेगी कमट्मेंट्स के बारे में आप लोग सो आप हर चीज के लिए क्लेरिटी बना करके रखें बेना वज़ा का क्रोध या वाद विवाद में नहीं पड़ें तो बैदर है नहीं तो आपकी छवी खराब हो सकते हैं सिंग राशी वालों के लिए चंदन का तेल खयगाकर की दिन के शिरुवात किजएगा और साथी में यात्रा हैं आपके लिए लाफरत रहेंगे वर्गोस, queen of pentacles and queen of wands का निकल रहा है आप लोगों के लिए आज बरतमान में उननती दिख रही है आप लोगों के लिए present समय में जीने का आपके लिए अच्छा रहेगा क्यूंकि आप पहले के बारे में सोचेंगे आने वाले सम सकते हैं तो जरूर यह है present situation के बारे में सोच करके ही आप आगे बढ़ें और खासता पर जरान दिख रहा है कि आपके लिए खरीद फरोक्त का जो चीजे है वो बहतर हो सकते हैं उसमें आपको positive responses मल सकते हैं आपके आकरशन से आज दूसरे प्रभावित हो सकते हैं तो कही न करने आराश्ची वाले जो लोग हैं आप लोगों के लिए अज हरी चीजों का दान करना चाहरेगा साथी में गड़पती जी की पूजा करके दिन की शिरुवात केज़ेगा लीब्रिन सेवनों सेंसिक्स और पंटाकल का निकल रहा है पारवारिक मामलों में आप समझदारी से कारे करेंगे तो बहतर है नहीं तो बिना वजब की बातों पर शिर्चड़ापन अंग्जाइटीज और खासतोर पर वाद वाद बढ़ सकता है वैवाहिक संबंदों में कहने करता आ सकते है तो उसलिए जरूरी है कि आप अपनी पर्सनल और प्रफेशनल लाइफ को मिक् इसके अलावा मालक्षमी की फूजा करनी हो मालक्षमी को आप लगों को गुलाब के पुष्पिया फिर रोस क्रिस्टल मा के सामने रख करके उसके बाद अपने रूम में रखना है असा करने से भी पॉजिटिविटी बढ़ेगी रिलेशनिशिप से बेटमेंट बढ़ेग कि इमोशन्स में आकर कि कोई डिसिजन आले तो बहतर है प्राक्टिकल हो जाना ही आज आके आपके लिए अच्छा रहेगा व्यापार में बड़ोतरी हो रहे है कांका आज आपका बनेगा आज के दिन में आयके नए स्रोत भी बन सकते हैं आज स्वास अमल ही दिक्कते हो सक आज के दिन में किसी विशेश कारिक के लिए आपको मेहनत करनी पर सकती है और उसमें सफलता भी मिलेगी आज के दिन में धनुराशी वालों को ध्यान रखना चाहिए अगर स्टूरंट हैं तो बिना डिस्ट्राक्शन के अगर आगे बढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा क्य अच्छा है हर कोई आपके लिए अच्छा रहेगा लेकिन किसे भी काम कुछ नए से शुरू करना आज एक ऑप्शन हो सकता है जो की खास और मार्केटिंग लाइन से जुड़े हुए हैं जो इंट्रोंस है उनके लिए आज कदना अच्छा रहेगा नई उपरिशनटीज आ जात्राइं दिखाई दे रहे हैं और खासतार पर कामकार्ट से जुड़ा हुआ कहीं न कहीं पर कुछ नई शुरूआत होती हुए नजर आ रही है जो लोग फाप्रिकेशन के काम से जुड़े हुए उन लोगों के लिए समय अच्छा रहेगा इंवेस्मेंट्स कहीं करनी पर सकते हैं उपाई की बात करी जाए तो कुम राशी वाले लोग आज प्रयास करेंगे संधा काल किसमें लक्ष्मी चाले सकापाट करेंगे मीन राशी नाइन अप सौज अनेस अफ सौज का निकल रहे है पारिक स्थाल पर लोग आपके लिए सपोर्टर रहेंगा सीनर से कुछ न कुछ प्रोचान सुनने को मल सकता है सरकार भी पक्स सिलाब होगा लेकिन सेहत भी गड़ सकते हैं इसलिए सेहत के लिहाज में कोई भी लापरवाई मत कीज़ेगा आज की दिन में उपाई रहेगा सफेद रंके वस्त धारन करके आज मासर रश्पति की बूजा करन झाल